ना कद बड़ा ना पद बड़ा जो मुसीवत में खड़ा वही सबसे बड़ा मैं यहाँ पर आपके खुशाल दांपत्य जीवन की कर रहे हैं नहीं मैं आपके सगे मित्रकी कर रही हूँ, मैं यहाँ पर बात कर रही हूँ, पब्लिक स्पीकिंग के, मैं यहाँ पर बात कर रही हूँ, आपके शब्दों के, मैं यहाँ पर बात कर रही हूँ, क्या आपको अभी भी डर लगता है लोगों से बात करने में, तो मैं आपको बताओंगे इसका सबसे मुख्य कारण क्या है मैं आपको ये भी बताने वाली हूँ कि इन से निप्टा कैसे जाए उसके पहले मैं आपको ये बता दू कि दुनिया के सारे अच्छे पब्लिक स्पीकर्स में एक कॉमन चीज क्या है जो आप भी यूटिलाइज कर सकते हैं वो कहने का मतलब है बातों की जादूगरी कुछ ऐसी होती है कि सामने वाला श्रोता गंद बड़ी ओडियंस हो या एक बंदा बैठाओ इन सब को मिंटों में पता भी नहीं चलता है कब वो उनको इतना पसंद करने लगते हैं कि मैं अगर आप भी ऐसा चाहते हैं कि आपके करनी होंगे पर उसके पहले एक बार में फिर से दोहरा दूँ टिप क्या है आपको अपने श्रोताओं के साथ एक अच्छे रिष्टे बनाने की आदर डालनी चाहिए रिष्टे तो भई ऐसे बनते नहीं है कि आप आप गय और आपने वोला देवियों और सजनों भाईयों अच्छे तक लोग आपको क्यों सुने उस सुनने के लिए आपकी आपकी ये कला रिष्टे बनाने की उनके साथ उनको ऐसा एहसास दिलाने की कि मैं आप में से एक हूं मैं जो बाते कर रहा हूं वो आपके लिए है और इस शुड अलबेस बी यू सेंट्रिक ये उनके पड़ेगा और उसके लिए जो तीन गुण हैं इस परकार है पहला खुद को जानिये नो यूरसल्फ बुद्धा भी बोलते थे खुद को जानना एक सबसे बड़ा एंलाइटनमेंट होता है तो खुद को जानिये और खुद को जानने के लिए खुद की बाते करनी होती है इसके लिए में बहुत बड़े मंच की जरुरत नहीं होती है ये प्राक्टिस है और ये प्राक्टिस जितनी ज्यादा आप करेंगे उतना माहिर आप होते जाएंगे दिन बदिन जैसे घर में आपकी वाइफ हो या आपके हस्बंड हो आपके बच्चे हो आपके दोस्त हो वो तो सुनी सकते हैं उनको छोटे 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 कहानियां बताएए अपनी जिंदगी के बारे में जैसे मैं जब मैं पहली जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी है एक और बात, यह सारे ग्रेट पब्लिक स्पीकर्स जिसका भी आप नाम सुने होंगे, जिनको भी आप फालो कर रहे हो और जिनकी भी बात आप करते होंगे, वाह, क्या कमाल की वाते करते हैं, इनकी वाते सुनकर के ऐसा लगता है कानम मिश्री गुल गया हो but in some way, जो कमन चीजे क्या है यह बहुत ही अच्छी तरह वो करते होते हैं, यह अपने आपको बहुत अच्छी तरह जानते हैं मैं बहुत बड़ा मुर्ख हूं या बहुत बड़ा हुश्यार हूं या मैं इनको ठगने वाला हूं या फे मैं इनकी जिंदगी बनाने वाला हूं उनको अच्छे से पता होता है so know yourself, knowing yourself is the beginning of all the wisdom आपकी सारी बुद्धी के अरास्ता खुलता है अपने आपको जानने से और अपने आपको जानने के लिए अपनी कहानिया बताईए आपने अपनी स्ट्रगल बताईए आप कैसे रंग से राजा बने वो बताईए आप बताईए कि आप ने जिंदगी में जो देखा है आपने जो बाल सफेद की है ये धूप में नहीं की है वो कैसे सफेध हुए हैं ये बताईया उनको, कितने सालों में, इतने कम सालों में, इतने जादा सालों में, जो भी situation रहा हो, आपने क्या सीखा है जिन्दिगे में, आपने आपको कितना time दिया है ये समझने में कि ये लोग कौन हैं, वहीं से हमारा दूसरा गुण आता है साम के अपने audience को जानिए ये कौन है आपके श्रोता गन कौन है चाहे वो सौ की भीड में हो या फिर वो टेवल के आस पास बैठे एक दो लोगों के साथ हो आप उनको जानिए ये दूसरा गुना है आप उनको कैसे जान सकते हैं बहुत ही सिंपल है भगवान ने हमें दो कांग द बोलने के लिए जब भी मुझ खोलो तो सवाल पूछो अच्छे सवाल पुलिस वाले interrogation नहीं उनसे पूछो और जिंदगी में क्या बदलाव आया उनसे पूछो और क्या उन्हें अच्छा लगता है दुनिया में हर किसी को अपने बारे में बात करना बहुत अच्छा लग इन सब लोगों की life कहां जाके अटक गई है कैसे मोड़ ले रही है समय के साथ और जितना जाद आप इसको जान पाएंगे उतना अच्छा भाषन आप दे पाएंगे हमारा भाषन अफकोर्स एक एक कला होता है अपने आपको प्रेजेंट करने का बट उससे बड़ी बात है यह एक promise भी होता है उन लोगों के साथ कि मैं आपको यहां पर ठगने नहीं आया हूँ मैं आपको जानता हूँ यहीं समझाते हैं अपने थर्ड टिप की तरफ किसी बहुत अच्छे इंसान ने कहा है कि किसी और का जीवन जीने में अपने जीवन को विर्थ ना करें क्योंकि आपको जीवन तो एक ही मिला है और वो बहुत अच्छा इंसान मैं खुद हूँ सो आपको किसY और की तरह पबलिक स्पीकिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है आप खुद कौन है अगर आप खुद को जानते हैं जैसा ह Scrा आने पहले बता है, अगर आपको अपनी स्टोडी अच्छे से पता है, अपनी स्ट्रगल पता है, अपने प्रॉब्लम्स पता है अपने time पता है, अपना success पता है तो आप एक individual इंसान ऊलरी बन चुके हैं और अगर आपको सामने वाले audience के वारे में पता है तो आपको आलरी पता है किस के साथ आगे रिष्टे बनाने वाले हैं वोलते हुए उस मझपर सो अगर आप इतना सब जानते हैं तो फिर तीसरा परसन कोई और बनने की कोशिस ना करें कोई ज़रूरत नहीं है कि आपको स्पीच की और अपने भाषन की शुरुआत इसी तरह करनी है या फिर एक कोटेशन दे के करना है या फिर आपको एक पोम बोल के करना है या एक कभीता बोलनी अच्छी सी आप वो बोलिये जो आपको लगता है जरूरी है आप वो बोलिये जो आपकी प्रिस्टनालिटी को सूट करता है अप देखिए ना हम सब अलग लोग हैं मैं अगर कोशिस करूं महात्मा गांदी की तरह बोलने के लिए नहीं हो सकता, नहीं महात्मा गांधी मेरी तरह बोल सकते थे, So, truth यही है, यह सबसे बड़ी सच्चाई है, हम इनसानों के, कि हम दूसरों के लाइफ जीने की कोशिस इतनी जादा करते हैं, कि हम भूली जाते हैं कि हम कौन है, So, public speaking का सबसे एहम, सबसे मुख है, गुण, जो आई बिलीव मैं आपको भी बता सकती हूँ, और दुनिया के सारे public speaker में है, वो किसी और की copy नहीं करते हैं, वो किसी और की तरह बनना नहीं चाहते हैं, वो वो करते हैं जो उनका दिल कहता है, वो वो बताते हैं जो उनका brain समझता है, वो वो बताते हैं जो उनके बारे में जानते हैं, और इन सब को बताने का process बहाँ simple है, Practice, जितनी ज़्यादा आप प्राक्टिस करेंगे, उतना बेटर करेंगे, और प्राक्टिस पता है, आपकी weak यूँ है, अब मैं यहाँ पर थोड़ा हार्श हो के बताते हूँ, छोटे-छोटे जो पर्चिनिटी आपको लाइफ में मिलते हैं, छोटी-छोटी पर्चिनिटी का मतलब हो गया, अगर आप वर्किंग हैं, तो आपको मीटिंग में कभी बोला जाता है, जैसे गदे के सरसे सेंग, एक्जाक्ली वैसे हैं, बड़ी वाद को अगर छोटी करके बताया जाए, तो मेरे कहने का मतलब है, हर छोटे अफसर का फाइदा उठाईए, जब भी आपको हाथ में माइक मिलता है, नहीं भी मिलता है, जहां चार लोग हैं, वहाँ खड़े होकर के बोलने की कोशिस कीजिए, बैठे बैठे तो क्या बोलू मैं अब आपको, सो हर छोटे छोटे अफसर को एक बड़े अफसर में तबदील करने के लिए, उस मौके को हाथ से जाने मत दीजिए, एक यही तरीका है, जो सबसे बड़ा तरीका है, अच्छा पब्लिक स्पीकर बनने का, और इसको कोई काठी नहीं सकता, और उससे भी जरूरी बात यह है, कि अगर आप में सब कुछ समझ लिया एक टेप, इसकी प्राक्टिस कीजिए, जी जान लगा के प्राक्टिस कीजिए, और उसके अलाबा, आप एक और अच्छी चीज कर सकते हैं, वो यह, कि आप व्मारी वेबसाइट पे जाग करके, यह देख सकते हैं, हमारा एक दिन का वाक्शॉप, जिसमें हम हिंदी में पब्लिक स्पीकिंग सिखाते हैं लोगों को, क्योंकि हमारा मिशन ही ऐसा कुछ है, पूरी दुनिया को हम एक अच्छा पब्लिक स्पीकर बनाना चाहते हैं, क्योंकि जो इनसान इनो आप वीख हो या स्ट्रॉंग हो, आपकी शब्दों की कला कोई नहीं छीन सकता और वो आपको राजा भी बना सकता है और रंग पे, सो आप हमारे हिंदी वाक्शॉप में जरूर पार्टिसिपेट कीजिए उसके लिए आप पहले वेब साइट पे जाएए और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पे देखिए हम क्या सिखाते हैं, हम ऐसा क्या करते हैं जिससे इनसान एक अच्छा पब्लिक स्पीकर बनता है। हमसे बाते कीजिए और उस वाक्शॉप के लिए बिल्कुल उन्यों करें।